अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि भारत और चाइना के सैनिकों के बीच टकराव हुआ है अरुणाचल प्रदेश में, और उसमें हमारे प्यारे भारत के कुछ जवान घायल हुए हैं। और इसी तरह का टकराव आप लोगों ने लद्दाख में देखा होगा कुछ समय पहले, और उसमें हमारे देश के कुछ सैनिक शहीद हो गए थे और चाइना को भी नुकसान हुआ था, उनके देश के सैनिक भी मारे गए थे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि वहाँ आंकड़े बताए नहीं जाते हैं, वहाँ छुपा ली जाती है जानकारी। तो आज हम लोग भारत और चाइना के बीच जो सीमा विवाद बना हुआ है उसके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। और आप सभी जानते हैं कि एक समय अंग्रेजों का जो हाल था ना विस्तारवादी नीति को लेकर, उसी तरह आज आप देखिए चाइना का बना हुआ है। और चाइना की जितने भी देशों से सीमा लगती है, लगभग हर देश से उसका सीमा विवाद बना हुआ है। पहले आप लोग जो तिब्बत देखते थे ना, ये चाइना का हिस्सा नहीं था, ये भी आप देखिए चाइना ने कब्जा कर लिया। और ताइवान को लेकर आप देखते हैं कि कहता रहता है कि हमारा हिस्सा है ताइवान, ताइवान की राजधानी ताइपे है। यहाँ आप देखिए दक्षिण चीन सागर को लेकर विवाद चलता रहता है, चाइना की राजधानी बीजिंग आपको देखने को मिलती है। और भारत के कितने राज्यों की सीमा लगती है चाइना से, तो आप देखेंगे कि हमारा लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, पाँच राज्यों की हमारी सीमा लगती है किससे, चाइना से। तो इसी के बारे में हमें बात करनी है। और ये पिक्चर आप लोग देख लीजिए, ये आप देखिए अक्साई चीन, इस पर कब्जा किए हुए बैठा हुआ है कौन, चाइना। और आप देखेंगे कि ये, ये भी इस हिस्से पर भी आप देखें चाइना कब्जा किए हुए है। तो ये अभी भी आप देखिए चाइना के हिस्से में है, चाइना कब्जा किए हुए, हमारा हिस्सा है, हमारा पार्ट है। और इसी तरह आप देखते हैं कि पीओके पर पाकिस्तान कब्जा किए हुए बैठा हुआ है, लेकिन ये हमारा हिस्सा है, हम लोगों ने छोड़ा नहीं है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। पहले एक बार सीमा देख लीजिए कितने देशों से हमारी सीमा लगती है और कितनी कितनी लगती है। भारत की थल सीमा लैंड बॉर्डर की बात करें तो कुल लंबाई 15,106.7 किलोमीटर लगती है और जो कुल सात देशों से लगती है। इसके अलावा 7,516.6 किलोमीटर लंबी समुद्री सीमा भी लगती है। देखिए इसकी बात हो रही है, ये समुद्री सीमा हो गई हमारी, और ये आप देखेंगे स्थल सीमा हो गई, इन सब की बात कर रहा हूं। तो इसमें आप देखेंगे कि अगर आप लोग देखें तो इसमें भारत की सरकार के मुताबिक सात देशों से लगती है। इसमें बांग्लादेश आप देखेंगे चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की सीमा लगती है। सबसे ज्यादा हमारी सीमा बांग्लादेश से लगती है, ये आपको बांग्लादेश देखने को मिलता है।
और देखिए बांग्लादेश के बारे में एक और आपको बात बता दूँ कि बांग्लादेश पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और बांग्लादेश आज़ाद हुआ था। तो सबसे ज़्यादा हमारी सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है चार हज़ार नौ सौ, चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की। फिर आप देखेंगे चीन के साथ लगती है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की। ये आप देखिए कि यहाँ से लगती है, यहाँ से होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक। तो दूसरे नंबर पर चाइना है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। फिर पाकिस्तान के साथ लगती है तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर की, तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर की। और पाकिस्तान आप देखें तो ये गुजरात हो गया, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, इन पांच राज्यों की सीमा हमारी पाकिस्तान से लगती है। फिर आप देखेंगे कि हमारी नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा लगती है, म्यांमार के साथ सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा लगती है, भूटान के साथ छह सौ निन्यानवे किलोमीटर की सीमा लगती है और अफगानिस्तान से सबसे कम एक सौ छह किलोमीटर की सीमा लगती है। ये आप देखेंगे कि आपका नेपाल हो गया, भूटान हो गया, बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना, ये पाकिस्तान, ये अफगानिस्तान। और जो पीओके वाला हिस्सा है ना, पाकिस्तान अभी कब्जा किए हुए, वही हिस्सा लगता है हमारा अफगानिस्तान से, लेकिन अभी पाकिस्तान के अंडर में है। वरना आप देखिए हमें चाइना कहाँ, ईरान में चाबहार पोर्ट का बनाना ही ना पड़ता, हमें व्यापार यहीं के यहीं हम लोग करते अफगानिस्तान से व्यापार। लेकिन अभी आप देखते हैं कि यहाँ से हमें घूमते हुए अफगानिस्तान जाना पड़ता है। तो ये भी याद रखिएगा। अब बात आती है चीन और भारत सीमा विवाद की। तो चीन के साथ सीमा विवाद को समझने से पहले थोड़ा आपको भूगोल समझना होगा। और चीन के साथ भारत की तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर लंबी सीमा लगती है और ये सीमा तीन सेक्टर्स ईस्टर्न, मिडिल और वेस्टर्न में बटी हुई है। ईस्टर्न सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से लगती है और जो आप लोगों को एक हज़ार तीन सौ छियालीस किलोमीटर लंबी है। और मिडिल सेक्टर में हिमाचल और उत्तराखंड की सीमा आती है जिसकी लंबाई पाँच सौ पैंतालीस किलोमीटर की है। वहीं वेस्टर्न सेक्टर में लद्दाख आता है और जिसके साथ चीन की सीमा पंद्रह सौ संतानवे किलोमीटर लंबी सीमा लगती है। चीन अरुणाचल प्रदेश के नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर के हिस्से पर अपना दावा करता रहता है, जबकि लद्दाख का करीब अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर का हिस्सा चीन के कब्जे में है। और आप देखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश में चाइना अवैध गांव बसाता रहता है, अवैध निर्माण करवा करता रहता है। और लद्दाख पर तो आप देखिए जो अक्साई चीन आप लोग देख रहे थे, इस पर कब्जा ही किए बैठा हुआ है। और इसके अलावा दो मार्च उन्नीस सौ तिरसठ को एक समझौते में पाकिस्तान ने पीओके की पांच हजार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर जमीन चीन को दे दी थी, जो आपको बताया ना, यहाँ आप लोग देखिए एक बार, ये इस हिस्से की बात हो रही, ये पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट दे दी, समझ रहे हैं, लेकिन हमारा हिस्सा है। वही हाल है कि आप देखिए कि आपका, आपकी जमीन है और कोई ऐसा आए और आप कहे कि दूसरे को किसी और को दे दे गिफ्ट, तो आपसे पूछे ही ना, तो यही हाल है। और ये आप देखेंगे कि 2 मार्च उन्नीस को एक समझौते में पाकिस्तान ने पीओके को पीओके की 5180 वर्ग किलोमीटर की जमीन चाइना को दे दी है, जिसे आपको map में दिखाया भी है। उन्नीस सौ छप्पन संतावन में चीन ने शिनजियांग से लेकर तिब्बत तक एक हाईवे बनाया था और इस हाईवे की सड़क उसने अक्साई चीन से गुजार दी और उस समय अक्साई चीन भारत के पास ही था। और सड़क गुजारने की गुजारने पर तब के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने चीन चीनी राष्ट्रपति झोउ इन लाई को पत्र लिखा और झोउ ने जवाब देते हुए सीमा विवाद का मुद्दा उठाया और दावा किया कि उसके तेरह हजार वर्ग किलोमीटर इलाके पर भारत का कब्जा है। और झोउ ने भी ये भी कहा कि उसका देश 1914 में तय हुई मैकमोहन लाइन को नहीं मानता है। और सबसे बड़ा विवाद जो है मैकमोहन लाइन को लेकर ही है। अब आप लोगों के दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि भाई एक मैकमोहन रेखा क्या है और ये 1914 में तय की गई थी। तो आप देखेंगे 1914 में हम लोग भी अंग्रेजों के अधीन थे और चाइना भी अंग्रेजों के अधीन था। तो मैकमोहन लाइन क्या है? तो 1914 में शिमला में एक सम्मेलन हुआ, इसमें तीन पार्टियां थी, ब्रिटेन, चीन और तिब्बत। इस सम्मेलन में सीमा से जुड़े कुछ अहम फैसले हुए और उस समय ब्रिटिश इंडिया के विदेश सचिव हेनरी मैकमोहन थे। उन्होंने ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच 890 किलोमीटर लंबी सीमा खींची और इसे ही मैक मैकमोहन लाइन कहा जाता है। और इस लाइन में अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा बताया गया है। और आज़ादी के बाद भारत ने मैकमोहन लाइन को माना, लेकिन चीन ने इसे मानने से इनकार कर दिया और चीन ने दावा किया कि अरुणाचल दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा है और चूंकि तिब्बत पर उसका कब्जा है इसलिए अरुणाचल प्रदेश भी उसका हिस्सा है। तो आप देखिए कि जो मैकमोहन रेखा तय की गई थी उसे ये नहीं मानता है और यही सबसे बड़ा विवाद बना हुआ है। और इसी तरह से आप देखिए पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा आप लोग देखते हैं, वो उसे नहीं मानता है। और इसी को लेकर आप देखिए कि हमारा उससे भी सीमा विवाद बना हुआ है। चीन क्यों नहीं मानता है ये लाइन, मैकमोहन लाइन को, ये भी तो बात उठती है। तो चीन मैकमोहन लाइन को नहीं मानता है। उसका कहना है, क्या कहना है उसका, कि 1914 में जब ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच समझौता हुआ था तब वो वहां मौजूद नहीं था। उसका कहना है कि तिब्बत उसका हिस्सा रहा है, इसलिए वो खुद से कोई फैसला नहीं ले सकता। और 1914 में जब समझौता हुआ था तब तिब्बत एक आज़ाद देश हुआ करता था और 1950 में चीन ने तिब्बत पर अपना कब्जा कर लिया था। तो ये कहानी उसकी भी रही। अब देखिए कि भारत के किन किन हिस्सों पर चीन का के साथ विवाद बना हुआ है हमारा। तो सबसे पहले आप लोग लद्दाख चलिए, पेंगोंग त्सो झील, और ये झील आप देखेंगे 134 किलोमीटर लंबी है और जो हिमालय में करीब 14,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इस झील का 44 किलोमीटर क्षेत्र भारत और करीब 90 किलोमीटर क्षेत्र चीन में पड़ता है। एलएसी भी इसी झील से गुजरती है और इस वजह से यहाँ कंफ्यूजन बना हुआ है और दोनों देशों के बीच यहाँ भी विवाद बना हुआ है।
कहाँ? यहाँ की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ की, ये लद्दाख आप लोग देख रहे हैं। अगर और अच्छे से आप लोग map देखना चाहें तो ये आप लोगों को लद्दाख दिखता है, लद्दाख के हिस्से की बात हो रही है। उसके बाद आप देखेंगे कि गलवान घाटी को लेकर भी लद्दाख में ही विवाद बना हुआ है। गलवान घाटी लद्दाख और अक्साई चीन के बीच स्थित है और यहाँ पर एलएसी अक्साई चीन को भारत से अलग करती है और ये घाटी चीन के दक्षिणी शिनजियांग और भारत के लद्दाख तक फैली हुई है। और जून 2020 में गलवान घाटी में हिंसक झड़प भी हुई थी। और एक बात आप लोगों को बता दूं, आपके गांव में आसपास अगर आप लोग गांव से संबंध रखते हैं या शहरों से भी रखते हैं तो आपने देखा होगा कि आपका एक ऐसा पड़ोसी होता है जो आप देखता है कि थोड़ा आगे ज़मीन खिसक, आगे ज़मीन कर लेता है। गांव में खासकर अच्छे से मालूम रहता है, खेत आपके होते हैं और आपने देखा होगा कि आपका ऐसा एक पड़ोसी मिल ही जाता है कि वो आप देखेंगे कि बुआई करता है, फसल बोता है, तो वो आपके कुछ और हिस्सों को आप देखेंगे काट लेता है, उसकी जुताई कर लेता है। और इसी तरह से आप देखें कि विवाद होना खड़ा हो जाता है और फिर आपसे कहता है कि आप समझौता करिए। और आप देखिए, मान लीजिए कि वो आपके खेत में 200 मीटर आगे बढ़ाया तो वो कहेगा कि 100 मीटर हम आपको दे देते हैं और 100 मीटर हम पीछे हट जाते हैं। यानी कि आप देखिए 100 मीटर उसके कब्जे में लगभग आ जाता है। चाइना भी यही करता है कि मान लीजिए एक किलोमीटर बढ़ गया तो फिर कहेगा कि 500 मीटर तो उसका हो ही गया, 500 मीटर पर समझौता कर लेते हैं कि ये विवादित ढांचा बना हुआ है, विवादित क्षेत्र है, तो यहाँ हमारा काम नहीं होगा ना तुम्हारा काम होगा। तो यही कर करके आप देखिए चाइना इतने आगे बढ़ाया है। ये आप देखिए डोकलाम भूटान, वैसे तो डोकलाम भूटान और चीन का विवाद है, लेकिन ये सिक्किम सीमा के पास पड़ता है। ये एक तिहाई ट्राई जंक्शन है जहां से चीन, भूटान और भारत के नजदीक है। भूटान और चीन दोनों इस इलाके पर अपना दावा करते हैं। भारत भूटान के दावे का समर्थन करता है। 2017 में करीब ढाई महीने तक डोकलाम में भारत चीन के बीच तनाव था। यानी कि आप देखेंगे कहाँ की बात हो रही है, यहाँ की बात हो रही है, ठीक है, भूटान की। और आप देखिए अगर यहाँ भूटान पर कब्जा कर लेता है, यहाँ अगर चाइना आ जाता है तो हम लोग यहाँ जाने में असमर्थ हो जाएंगे। सोचिए हमारी यहीं से हिस्सा सीमा लगाई लगी हुई है, कल तक वो यहाँ आएगा भूटान में, फिर परसों आ जाएगा यहाँ, फिर इस तरह से पूरा कब्जा करता रहेगा। एक आप देखेंगे कि तवांग अरुणाचल प्रदेश में, तो अरुणाचल प्रदेश में पड़ने वाले तवांग पर चीन की नजरें हमेशा से रही हैं। तवांग बौद्धों का प्रमुख धर्म स्थल है और इसे एशिया का सबसे बड़ा बौद्ध मठ भी कहा जाता है। चीन तवांग को तिब्बत का हिस्सा बताता है और 1914 में जो समझौता हुआ था उसमें तवांग को अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा बताया गया था। और उन्नीस सौ बासठ की जंग में चीन ने तवांग पर कब्जा कर लिया था, लेकिन युद्ध विराम के तहत उसे अपना कब्जा छोड़ना पड़ा था।
एक आप देखें कि नाथुला दर्रा है, ये सिक्किम में। नाथुला हिमालय का एक पहाड़ी दर्रा है। ये भारत के सिक्किम और दक्षिणी तिब्बत की चुंबी घाटी को जोड़ता है और ये 14,200 फीट की ऊंचाई पर है और भारत के लिए इसलिए अहम है क्योंकि यह यहीं से कैलाश मानसरोवर मानसरोवर यात्रा के लिए तीर्थयात्री गुजरते हैं। नाथुला को लेकर भारत चीन में कोई विवाद नहीं है, लेकिन यहाँ भी कभी-कभी भारत चीन की सेनाओं में झड़पों की खबरें आती रहती हैं। और सीमा बात तो आप देखिए लद्दाख को लेकर भी नहीं है, अरुणाचल प्रदेश को लेकर नहीं है, हमारा हिस्सा है। अब आप सोचिए कि सामने वाला जबरदस्ती लड़ाई बनाना चाहे तो वो तो कहीं कल कह दे कि आप देखिए कि पूरा हमारा लद्दाख है, या कह दे जम्मू कश्मीर भी हमारा है, तो उससे हम लोग क्या कह सकते हैं। जबरदस्ती का युद्ध करना है, जबरदस्ती की लड़ाई खड़ी करनी है। एक आप देखते हैं कि उन्नीस सौ बासठ में भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था और इस युद्ध में हमारी हार हुई थी। अक्साई चीन को लेकर उन्नीस सौ बासठ में 20 अक्टूबर को चीन ने भारत पर हमला बोल दिया था और इस दौरान चीन के पास अस्सी हजार सैनिक थे और भारत के पास केवल बाईस हजार सैनिक थे। और इस दौरान चीन की सेना चार ही दिनों में अरुणाचल प्रदेश, अक्साई चीन और असम तक पहुंच चुकी थी। मगर इस दौरान तीन हफ्ते तक कोई लड़ाई नहीं हुई और जब चीन ने भारतीय सैनिकों को 20 किलोमीटर और पीछे हटने को कहा, मगर भारत, भारत ने कहा कि चीन के सैनिक भारतीय सीमा में 60 किलोमीटर तक पहले ही घुस आए हैं, अब हम 20 किलोमीटर और पीछे नहीं हट सकते। इसके बाद 14 नवंबर से चीन ने फिर से युद्ध छेड़ दिया था। हम लोग बड़े शांति प्रिय लोग हैं, लेकिन आप देखिए सामने वाला लड़ाई करना चाहे तो फिर तो जबरदस्ती की हमें भी लड़ना पड़ती है। तो 21 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को चीन ने किया युद्ध विराम। इस युद्ध में भारत के करीब 1400 सैनिक मारे गए थे और 1700 लापता हो गए थे और 4000 के करीब चीन ने बंदी बना लिए थे। वहीं चीन के स्रोतों के अनुसार उसके 800 के करीब सैनिक मारे गए थे और 1500 के करीब घायल हुए थे। इसके बाद चीन ने स्वयं 21 नवंबर को युद्ध विराम घोषित कर दिया था और इस दौरान अक्साई चीन के 40,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को चीन ने अपने कब्जे में ले लिया था। हालांकि वह अरुणाचल प्रदेश असम के क्षेत्र से स्वयं पीछे हट गया था और इस युद्ध में सिर्फ थल सेना का इस्तेमाल हुआ था और भारत की हार हुई थी। और उसमें भारत की तरफ से बहुत सारी कमियां बताई जाती है, नेताओं की कमियां बताई जाती है, वो अलग विषय है चर्चा का, ठीक है। और आप देखिए उसका जो मतलब था वो निकल गया था, क्योंकि आप देखिए अक्साई चीन पर कब्जा उसका हो ही गया था, तो उसने आप देखिए कि अरुणाचल प्रदेश का और असम का क्षेत्र छोड़ दिया था, लेकिन अक्साई चीन पर लद्दाख वाले हिस्से पर कब्जा किए हुए हैं। तो यही पूरा विवाद बना हुआ है आपका, ठीक है। ये लद्दाख हो गया, ये अरुणाचल हिमाचल प्रदेश हो गया, आपका उत्तराखंड हो गया, सिक्किम हो गया, और ये आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश हो गया। पांच राज्य हैं जो हमारे चाइना से लग रहे हैं। तो यही है पूरी आप देखिए सीमा विवाद की कहानी।
बाकी आप लोग बताइए, कोई सवाल हो आपका, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग उन्हें भी बता सकते हैं। और एशिया का हिस्सा है भारत हो, चाइना हो, ये सब, पाकिस्तान हो। पाकिस्तान तो 1947 तक हमारा हिस्सा था। आप देखिए कि हमारा क्लियर सब सीमा बट गई थी, सीमा पूरा रेड क्लिप रेखा खिंच गई थी कि ये इस तरफ तुम्हारा, इस तरफ हमारा। लेकिन इसी तरह पाकिस्तान ज़बरदस्ती की लड़ाई खड़ी किए हुए है। अब देखिए आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर हमारा हिस्सा है तो है, अब आप कब्जा किए हुए हैं, एक दिन ऐसा आएगा कि आप वो हमारा हो ही जाएगा। हम लोगों ने इस पर आप देखिए कोई दावा छोड़ थोड़ी दिया है। अभी भी आप देखते हैं कि वो कहता है कि कोई समझौता कर लीजिए, तो हम लोग कहते हैं कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर को छोड़िए आप, अब पीओके पर बात होगी। अगर पीओके आप मुझे दे रहे हैं तभी हमारा समझौता हो सकता है, वरना बने रहिए एक दूसरे से दुश्मनी बनाए रखिएगा। एक और कहानी है कि देखिए क्या रहता है ना कि हम लोग पड़ोसियों को बदल नहीं सकते हैं। अब आप मान लीजिए कि आपके बगल में कोई पड़ोसी रह रहा है, उसकी ज़मीन जायदाद वहाँ है, तो उसे उठाकर आप लोग कहीं और नहीं फेंक देंगे। तो इसलिए समय समय पर आप देखिए समझौता उनसे करना ही होता है। तो इसी तरह से आप देखिए अभी तो पाकिस्तान से तनातनी चल रही है, लेकिन कब समझौता होगा देखेंगे।